नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके जिगर का चल्ला टिंकु जिया ये यूट्यूब वीडियो के कॉमेंट सेक्षिन में फर्स कॉमेंट और फर्स व्यू लिखने वालों को सरकार कैवनिट मंतरी का दर्जा देगी पिछले दो साल से ऐसे कॉमेंट कर रहें लोगों को रैसीना हिल में एक बंगला, मर्सेडीस कार, सुबह शाम 21 तोको की सलामी और 2 लाख रुपए महीने तंखवाग दी जाएगी अधिक बाचीर के लिए सीधे चलेंगे मेरी बड़ी बुवा के छोटे लड़के रिंकु जिया के पास रिंकु ये क्या बजुडी है? जरा विस्तार से पताएं टिंकु खबर है कि कल शाम प्रदान मंत्री कुछ अधिकारियों के साथ बेरोजगारी की समस्या पर बात कर रहे थे तब ही एक अधिकारी ने प्रदान मंत्री गोपताया कि देश में ऐसे भी युवा हैं जो दिन भर दूसरों के वीडियो पर जाकर सिरफ फर्स कॉमेंट और फर्स व्यू लिखते हैं इतना ही नहीं कुछ लोग तो फर्स कॉमेंट का कॉमेंट करने वालों के कॉमेंट लाइक कर उन्हें बदाएं भी देते हैं टिंकू ये सुनने के बाद प्रदान मंत्री बिना कुछ कहे मीटिंग से चले गए और कमरा बंद करके मुँ में तक्या लेकर घंटों रोते रहें अच्छा फिर क्या हुआ प्रदान मंत्री ने इस पर क्या कहा बहार आने पर प्रदान मंत्री ने कहा कि वो इन लोगों के बारे में और जानना चाहते हैं बताओ मुझे ये लोग और क्या क्या करते हैं अधिकारियों ने कुछ और स्क्रीन शॉट दिखाते हुए उन्हें ऐसे लोगों के बारे में बताया जो ट्विटर पर 50 days to Arjun Kapoor's birthday जैसे hashtag चलाकर 50 दिन पहले ही Arjun Kapoor का birthday celebrate करना शुरू कर देते हैं इसके बाद प्रदान मंत्री को जब ये बताया गया कि Facebook पर संबित पात्रा fan club नाम से एक page भी है और उसके 50,000 लाइक हैं तो वो पूरे तरे तूट गए और ध्यान लगाने केदार नात की उसी गुफा में वापस चले गए इस बीज खबर है कि प्रदान मंत्री गुफा से बाहर आ गए हैं भरवा बहेंगन हमारे साथ जुड़े हैं जी बरवा बहार आकर क्या कहा प्रदान मंत्री ने टिंको प्रदान मंत्री गुफा से बाहर आये तो उनका मन ऐसे लोगों के लिए प्रेम और वाक्सले से भरा हुआ था उन्होंने कहा कि ऐसे दौर में जब दुनिया में नफरत और हिंसा बढ़ती जा रही है आपका पक्का दोस्त भी आपकी फेस्बुक पुस्ट लाइक नहीं करता आपके घरवाले भी आपकी प्रोफाइल पिक्चर पर एंगरी इमोजी बना कर चले जाते हैं ऐसे में उन्हें देखकर खुशी हो रही है कि कुछ लोग मिमो चकरवती और अरजुन कपूर के बढ़डे 50 दिन पहले से मना रहे हैं वो फर्स्ट कॉमेंट करके वीडियो बनाने वाले को खुशी दे रहे हैं उन्हें ने कहा कि ये लोग विरोजगार नहीं बलकि राष्टे धरोर हैं और हमें उनको सजो कर रखना चाहिए हमारे देश में कोई सेवा भाव ये नई बात नहीं है हमारे संसकारों में लेकिन इस बार का जो सेवा कारिय है वो सामान्य सेवा कारिय नहीं है यहां सिरफ किसी दुखी के आंखू आंसू पहुंचना, किसी गरीब के खाना देना इतना नहीं था आपको बता दे कि इसके बार प्रधान मंत्री ने ऐसे तमाम लोगों की जानकारी इघटा कर उन्हें कैबिनेट मंत्री का दरजा देने का फैसला कर लिया इन्हें रहने के लिए अली शान बंगले के इलावा आफिस आने जाने के लिए राफाईल विमान दिया जायेगा कौमेंट लिखते वक्त, नेटवर्क की दिक्कत ना हो जाये, इसके लिए इनके घर में ही मोबाल टावर लगाया जायेगा उनकी उंगलियों को राष्ट्रिय दरोहर मानते हुए उनकी हर उंगली का पाँच करोड का भीमा किया जाएगा उनकी उंगलियों की रक्षा के लिए उन्हें मटर और मूमफली छीलने के लिए अलग से एक आदमी दिया जाएगा आपको भी अगर ये स्कीम पसंद आई हो तो आप भी वीडियो कॉमेंट करके जरूर बताएं क्या पता आपको भी कैबिनेट मंतरी का दर्जा मिल जाएगा गुद्गुदी हो रही है आज गुद्गुदी हो रही है हम तुमको गुद्गुदी करेंगे झाल झाल